बंगाल में ममता के नेता जवाहर सरकार के इस्तीफे से मचा हड़कंप। CM ममता बनर्जी जवाहर सरकार की बगावत से डरी, फोन कर मनाने की कोशिश। BJP ने कलकत्ता रेप मामले में जवाहर सरकार के इस्तीफे पर जमकर CM पर बोला हमला। नमस्कार, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। टीएमसी के द्वारा 2021 में राज्यसभा भेजे गए जवाहर सरकार ममता के दिग्गज नेता ने टीएमसी से रिजाइन कर दिया है। आपको बता दें वो नाराज हैं, वो कह रहे हैं ये वो ममता बनर्जी नहीं है जो भ्रष्टाचार और ऐसे जघन्य अपराध पर ऐसे अपने कदम बढ़ाती थी और आज अपने कदम को पीछे की हुई है। ये वो ममता बनर्जी नहीं है जो हमेशा अराजकता पर मुखर होकर सवाल उठाती थी। ये वो ममता बनर्जी नहीं है जो पहले ममता बनर्जी थी। देखिए, ये तमाम सरकार पर उठाए गए गंभीर सवाल सरकार के नेता का है। नाम है जवाहर सरकार। जवाहर सरकार ने टीएमसी से ले लिया इस्तीफा। जवाहर सरकार ने कहा कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि जघन्य अपराध पर ऐसी दुर्दशा ममता बनर्जी की होगी। आज कुछ बोलने को तैयार नहीं है ममता के द्वारा। एक बात मैं आपको और बता दूं, जवाहर सरकार ने कलकत्ता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज में हुए जघन्य अपराध पर जो रेप हुआ, जो मर्डर हुआ ट्रेनी डॉक्टर के साथ, उस पर नाराज हैं। उस पर जवाहर सरकार का दिल दुखा है कि टीएमसी ऐसा कैसे कर सकती है। टीएमसी ने डॉक्टर बिटिया को इंसाफ दिलाने में अपने कदम पीछे किए हुए हैं। आपको बता दें BJP ने इसको तमाम बातों को लेकर हमला बोला है और साफ BJP नेताओं का कहना है कि आज तो जवाहर सरकार का इस्तीफा हुआ है, लेकिन हम खुश नहीं हैं। आने वाले समय में हमें ममता बनर्जी का इस्तीफा चाहिए। आपको बता दें अब, अब जवाहर सरकार के इस्तीफे के बाद ममता बनर्जी पर निशाना साधते हुए BJP के तमाम दिग्गज नेताओं ने सुकांता मजुमदार, शहजाद पूनावाला, नलिन कोहली, मुख्तार अब्बास नकवी और तमाम नेताओं ने खूब जुबानी जंग तेज किया है। जुबानी जंग में BJP नेताओं का कहना है कि ममता को तुरंत रिजाइन करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट पर अब BJP नेताओं की आस टिकी हुई है, जनता की आस टिकी हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने भी देखिए यहाँ पर तमाम टिप्पणी की और बातचीत की जाए तो डॉक्टर्स जो लगातार इस घटना पर सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, डॉक्टर बिटिया के लिए इंसाफ मांग रहे हैं, उस पर भी सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी आई थी। अब ऐसे में यहाँ इन नेता ने ये बोलकर यहाँ पर इस्तीफा दिया कि वो पुरानी ममता बनर्जी नहीं है और कुछ लॉबी है जो ऐसी मदद कर रही है। आपको बता रहे ममता बनर्जी इससे आहत हो गई है। ममता बनर्जी ने तुरंत फोन मिला दिया है जवाहर सरकार को। एक बार आपको ले चलेंगे बयानों के पास कि आखिर बयानों में किस तरीके से BJP नेताओं ने जुबानी जंग तेज किया है ममता बनर्जी के खिलाफ जब से जवाहर सरकार ने इस्तीफा दिया है।
आरजीकर मामला जो है बहुत गंभीर मामला है। वहां बहुत दुखद एक, वहां पर एक मर्डर हुआ, एक महिला के साथ उत्पीड़न हुआ और जिस प्रकार की वहां पर जन आक्रोश एक पैदा हुआ उससे स्पष्ट हो जाता है कि वहां की सरकार का समर्थन खत्म हो रहा है। भ्रष्टाचार के चंगुल में फंसे हुए हैं और सुरक्षा और को लेके और खासकर महिलाओं को लेके लगातार वहां से ऐसे ऐसे घटनाएं आ रहे हैं जो व्यक्ति को हिला देती हैं कि बंगाल में हो क्या रहा है। वो भी ममता जी है जैसे वरिष्ठ एक नेता के नेतृत्व में कैसे हो रहा है। तो उनके नेता जवाहर सरकार ने यदि ये पत्र लिखा है, गंभीर बातें उन्होंने उठाई है, इसका जवाब तो तृणमूल के सबसे वरिष्ठ नेता ममता बनर्जी को स्वयं देना पड़ेगा और उन बातों पे उनको ही सोच के बताना पड़ेगा कि जनता में जो आक्रोश है उसको कम करने के लिए क्या-क्या कदम उठाए जा रहे हैं ताकि महिलाओं की सुरक्षा वहां बढ़े और भ्रष्टाचार का नाश हो।
जवाहर, जवाहर सरकार एक ब्यूरोक्रेट थे, है रिटायर्ड, और वो बाहर से तृणमूल Congress को देख रहे थे, उनको करप्शन नहीं पता चलता था उस समय। अब अंदर से जब लोकसभा के सा-, राज्यसभा के सांसद बने हैं, उसके बाद से अंदर की चीज़ें पता चली उनको, तो स्वाभाविक है उनको पता चला कि सरकार की हर चीज़ पर करप्शन है, हर, द-, एम-, हर डिपार्टमेंट में करप्शन है। तो स्वाभाविक से उनको लगा कि इतना पढ़ लिखने के बाद अगर इतने करप्ट लोगों के साथ ही रहना है तो इससे इतना पढ़ लिखने का कोई मायना नहीं रहता।
सुप्रीम कोर्ट का कल राय है इसको लेकर।
सब सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रहे हैं आगे आने वाले समय में, और सुप्रीम कोर्ट की तरफ आस लगा के बैठे हुए हैं और लोग डर भी रहे हैं कि हमने देखा है कि सुप्रीम कोर्ट में कपिल सिब्बल जैसे बड़े-बड़े वकील जजमेंट को डिनाइड या नहीं तो डिलेट कर देते हैं, तो ऐसा ना हो।
तृणमूल Congress है या उसकी सरकार के लोग हैं, वो जिस तरह से इस पूरे के पूरे घटना पर, इस जघन्य अपराध पर जिस तरह का उन्होंने जो है व्यवहार किया, उससे खुद अपनी चतुराई के चक्रव्यूह में फंसते जा रहे हैं। और मैं इसलिए कह रहा हूं कि अपनी चतुराई के चक्रव्यूह में फंस रहे हैं कि खुद आज उनके लोगों में भी इस बात का एहसास हो रहा है, जब पूरा देश तो महसूस कर ही रहा है, खुद उनके लोग भी महसूस कर रहे हैं कि जिस तरह का सरकार को व्यवहार करना चाहिए, जिस तरह का एक्शन लेना चाहिए, उस एक्शन के बजाय जो है वो जो, जो हीनियस क्राइम में गुनाहगार थे उनके खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय गुनाहगारों को प्रोटेक्शन देती हुई दिखाई पड़ी। अब तो ये तो देखिए, अब तो ये जब कोर्ट में मैटर है और कोर्ट ने खुद सुओमोटो कॉग्निजेंस लिया है, तो मुझे लगता है कि कोर्ट उस पर देखेगा कि क्या है।
तो देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि अधिकारियों ने कुछ नहीं कहा। एक बात मैं आपको और बता दूं, ममता बनर्जी पर और उनके पुलिस पर खूब सवाल उठाए जा रहे हैं। विनीत गोयल की पॉलीग्राफी टेस्ट होनी चाहिए, ये सब मांग की जा रही है BJP के द्वारा। ये तक कहा जा रहा है कि ममता बनर्जी ने आरोपियों को बचाने की कोशिश की है। BJP ने क्वेश्चन पूछा है कि कहां थे, कितने लोग आए हैं, रेप कितने लोगों ने किया है, ये जघन्य अपराध को किसने किसने अंजाम दिया, सब की डिटेल हमें चाहिए। और ऐसा सीसीटीवी फुटेज से कुछ ही बातें हाथ लग पाई है। बता दें आपको, ये पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट के पास है और अब ममता बनर्जी के इस्तीफे की मांग तेज हो गई है। ममता बनर्जी इतनी ज्यादा बुरी घिरी है इस बार कि कहा जा रहा है कि इस बार बंगाल में ममता बनर्जी का ये जो रवैया है, जो ट्रेनी डॉक्टर के साथ जो हत्या हुई उनकी, उसके बाद ममता के इस रवैये से लोग नाराज हैं और आने वाले समय में जो लोग टीएमसी को वोट देते थे वो भी शायद वोट ना करें। CM ममता बनर्जी ने जवाहर सरकार को फोन किया, उनके इस्तीफे की घबरा गई और ममता को ऐसा लग रहा है कि वो राज ना खोल दें हमारे, और CM ने जवाहर सरकार को फोन कर मनाने की कोशिश की। साफ शब्दों में कहें तो CM ममता बनर्जी जवाहर सरकार के पैरों में गिर चुकी हैं कि आपने इस्तीफा क्यों दिया, आपको पुनर्विचार करना चाहिए। BJP नेताओं ने कहा तो ये तो अभी छोटे मोटे इस्तीफे हैं, राज्यसभा सांसद हैं जवाहर सरकार, उनके इस्तीफे हैं। आने वाले समय में हमें ममता बनर्जी का इस्तीफा चाहिए क्योंकि ममता बनर्जी ने इस जघन्य अपराध में अपनी चुप्पी साध ली है। बता दें आपको, उन्होंने पूरी नाराजगी जाहिर भी की है सरकार के खिलाफ। ममता बनर्जी को लिखा था पत्र और Delhi आएंगे। Delhi में बता दें आपको, यहां कहा जा रहा है कि उसके बाद वो अपना इस्तीफा सौंपेंगे। कहा जा रहा है कि उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि राज्य सरकार की ओर से जो कदम उठाए गए हैं वो काफी देर से उठाए गए हैं, मामला जितना गंभीर था उसके हिसाब से जरूरी कदम नहीं उठाए गए हैं। पत्र में उन्होंने ये भी लिखा जवाहर सरकार ने कि सार्वजनिक तौर पर इसे लेकर कहा था कि पार्टी और राज्य सरकार को भ्रष्टाचार से निपटना चाहिए, लेकिन पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने मुझे ही घेर लिया। जवाहर सरकार का तीखा हमला टीएमसी पर, पार्टी ने मुझे घेर लिया। साफ है जवाहर सरकार ने कुछ राज उगलने की कोशिश की थी, लेकिन पार्टी ने इनको ही घेर लिया जब ये नाराज होकर पार्टी से अलविदा लेते दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने कहा मैंने तब तक इस्तीफा नहीं दिया, मुझे उम्मीद थी कि ममता बनर्जी कट मनी और भ्रष्टाचार के खिलाफ अपना सार्वजनिक अभियान जारी रखेंगी, लेकिन जिनको एक साल पहले ममता ने शुरू किया अब कुछ भी टीएमसी के अंदर दिखाई नहीं दे रहा है। बता दें आपको, अमित मालवीय से लेकर BJP के तमाम नेताओं ने ममता बनर्जी के औचित्य पर सवाल उठाए और कहा है पुलिस आयुक्त की जांच होनी चाहिए, ममता के साथ उनके कॉल रिकॉर्डिंग्स खंगाले जाने चाहिए, क्योंकि आज अगर एक राज्यसभा सांसद इस्तीफा दे रहा है यानी दाल में कुछ काला है। ममता बनर्जी ने रेप मामले को पूरे छुपाने की कोशिश की है और यही वजह है कि ममता बनर्जी का इस्तीफा भारतीय जनता पार्टी मांग रही है और वहां ममता के खिलाफ सभी पार्टियां पश्चिम बंगाल में विरोध प्रदर्शन कर रही है। आपकी जो भी राय हो उस खबर के बाबत जरूर हमें कमेंट के जरिए बताइएगा। शुक्रिया आपका।